शौक़ कई तरह के होते हैं, किसी को खेलने का शौक़ है, किसी को पढ़ने का शौक़ है, किसी को जानवरों से प्यार करने का शौक़ है। तो वैसा ही एक शौक़ देखा गया है एक टोको नाम के बंदे में। जापान का एक बंदा है जिसका नाम है टोको। वो कहता है कि मुझे बचपन से ही कुत्ता बनने का शौक़ था, कुत्तों से प्यार नहीं था। वो चाहता था कि वो खुद ही कुत्ता बन जाए और इसी के लिए वो अपना सपना उसने पूरा किया है 12,500 पाउंड खर्च करके। जी हाँ, 12,500 पाउंड खर्च किए हैं, यानी कि इंडियन रुपीस की बात करें तो 12 Lakh से भी ज़्यादा की राशि बनती है, जिसमें उसने पूरा का कुत्ते जैसा ही थ्री डी कॉस्ट्यूम तैयार किया है, जिसमें वो कोई पहचान नहीं सकता कि वो आदमी है या फिर कुत्ता है। इसमें आप देख सकते हैं कि वो कुत्ते जैसी ही अदाएँ कर रहे हैं, कुत्ते जैसे ही खेल रहे हैं, पार्क में भी घूम रहे हैं। जो आप ये स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक बार में देखकर हर कोई हैरान रह जाएगा कि ये कुत्ता है या फिर इंसान है। अब ये वीडियो जब से वायरल हो रही है तब से हर कोई सोच रहा है कि यार असल इंसान कौन है, असली को देखना है, लेकिन असल इंसान की फ़ोटो अब तक वायरल नहीं हुई है, सामने नहीं आई है, क्योंकि टोको को पता है कि लोग उसके बारे में बहुत गलत सोचेंगे जब उसकी सही फ़ोटो सामने आएगी या फिर असली फ़ोटो सामने आएगी। इसलिए वो जब भी पार्क वगैरह में जाता है, बाहर जाता है, तो इसी कॉस्ट्यूम में ही जाता है। तो असली आदमी के बारे में कुछ नहीं पता। तो आप क्या कहना चाहते हैं इस वीडियो या फिर टोको के बारे में, कमेंट करके ज़रूर लिखें।